नमस्कार, मैं दीपक सागर कविता का शीर्षक है गांधी जी की मानो सेवा आज करोना काल में देखकर मानो सेवियों की दशा गांधी जी को और भी रुना आया है ना जाने क्यूं डॉक्टरों नर्सों और पुलिस वालों पर लोगों ने पत्थर बरसाया है आज करोना काल में देखकर मानो सेवियों की दशा गांधी जी को और भी रुना आया है देख विभाजन देश का देख विभाजन देश का गांधी जी हुए थे बहुत दुखी दोनों पक्ष थे जिद पर अडए तब मानो सेवा को धर्म बना उन्होंने सम्मान पाया था आज करोना काल में देखकर मानो सेवियों की दशा गांधी जी को और भी रुना आया है बात 1962 की बात 1962 की जब भारत चीन ने एक दुसरे पर हत्यार ताना था यह देख गांधी जी हुए थे बहुत दुखी पर इसके अलागा और ना कोई चारा था तब भी तब भी देख मानो सेवियों को अग्रसर अपने पजजिन पर गांधी जी ने कुछ तो तसलिप आया था आज करोना काल में देख कर मानो सेवियों की दशाव गांधी जी को और भी रुना आया है बात 1971 की जब भाई ने भाई पर हत्यार ताना था बात 1971 की जब भाई ने भाई पर हत्यार ताना था देश विभाजन देख चुके थे अपनी आखों से भाई भाई से हिम लड़ेगा ऐसा कभी ना सोचा था तब भी मानो सेवियों का देख समर्पन गांदी जी का मन खुशी से भराया था आज करोना काल में देख कर मानव सेवियों की दशा गांधी जी को और भी रोना है बात 1984 की जब बच्चों को आपस में लड़ते देखा था यह देख गांधी जी को रोना आया था बात 1984 की जब बच्चों को आपस में लड़ते देखा था यह देख गांधी जी को रोना आया था पर तब भी मानव सेवियों का सम्मान देख गांधी जी का मन भरवाया था आज करोना काल में देख कर मानव सेवियों की दशा गांधी जी को और भी रोना आया है ना जानने क्यों डॉक्टरों, नर्सों और पुलिस वालों पर लोगों ने पत्थर बरसाया है आज करोना काल में देख कर मानो सेवियों की दशा गांधी जी को और भी रोना आया है धन्यवाद